नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों आज किस वीडियो में बात करेंगे अगर आप वाट्सप से किसी को फोटो या वीडियो सेंड कर रहे हैं और इसके बाद इस तरह का अप्सन आ रहा है और आप वाट्सप से किसी को फोटो या वीडियो स start करते हैं दोस्तों इस problem को ठीक करने के लिए आपको अपने फॉर्ण में setting को open करने के बाद निचे के तर आप स्कॉल करके आना है और यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा app management का तो यहाँ पर आपको एक option में click करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको एक option में app list का तो आपको app list का option में click करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको loading का option देखने को हमलेगा तो यहाँ पे आपको थोड़ी देर wait कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे बहुत सारा application का option आ जाएगा तो यहाँ पे आपको WhatsApp ढूणना है या फिर यहाँ पे आपको search box में click करना है और यहाँ पे आपको WhatsApp टाइप करना है और इसके बाद WhatsApp का option यहाँ पे आजाएगा तो यहाँ पे आपको WhatsApp में click करना है जब आप WhatsApp में click करेंगे तो नीचे में आपको एक option देखने को मिलेगा camera का तो आपको camera का option में click करना है और इसके बाद यहां पे don't allow select होगा तो यहां पे आपको उपर वाले option select करना है allow का और जब आप इस option को select कर देंगे तो जो आपका problem है वो 100% solve हो जाएगा यानि कि जब आप WhatsApp से किसी को फोटो या वीडियो सेंड करेंगे तो यहां से जो है असानी से फोटो या वीडियो सेंड हो जाएगा तो यह जो प्रॉब्लम है ऐगर आपका ठीक हो चुक है तो नीचे कॉमेंट में जोड बताएगा कि मिरा जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो चुक है तो दोश्ता आज किस वीडियो में इतना है वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स वीडियो में किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए जाएं जया भारत